हाई फ्रेंट्स मैं आपके लेके आया हूँ एक बर फिर से प्राइड एंड प्रिजुडाइस का ये वीडियो जो जैन आश्टन के दोरा लिखा गया है इस वीडियो में देखते हैं दोस्तों कि सबसे पहले बात कर लें जैन आश्टन के बारे में तो इनका जो ये बॉर्ण वेदे 16 डिसंबर 1775 को इस्टे वेंटें रेक्ट्री हैंपसायर में इंगलेंड में और डाइड वेदी ये 18 जुलाई 1817 को जब ये 41 यर्ज के थे तब इनकी डेथ हो गये थी विंचेस्टर में हैंपसायर इंगलेंड में इनका जो वर्किंग पीरिड है 1787 से 1809 इसकी पुब्लिष्ट वादा 28 जनवरी 1813 को 1813 को ये पुब्लिष्ट वादा इस नाटक में दोस्तों ज्यादा कुछ नहीं है खास लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे इनके पार्ट्स का इनके बारे में सुनेंगे तो इसमें से पांच बहनों की कहानिया है जिनका विवाह होता है और उनमें से इसमें जो थ्री सिस्टर्स हैं पहले उन्हीं की बारे में बताया गया है उन्हीं की बारे में पुरी कहानि इर्दिगीर घूमती है जिसका जो मेन करेक्टर्स है वह है एलिजावेद एलिजावेद के बारे में कहानी है तो देखते हैं दोस्तों यह उ उपन्यास में पांच बैनों की कहानी है, करेक्टर्स की बात करें, तो Mr. Darcy है, Elizabeth जो सबसे ज़्यादा important heroine है इसकी, Elizabeth Bennet, ये Bennet families की है, जो पांच sisters है, is the protagonist in the 1813, Elizabeth is the second child in the family of life daughters, five daughters की जो family थे, उसकी second child थी है, इसके बाद Mr. Williams Collins, he is the cousin of Mr. Bennet, Charles Bingley, एक members होता है, जो इनके family neighboring में रहने के लिए आता है, इसके बाद George Wickham, George Wickham ऐसा बेखती होता है, जो Darcy के बारे में, Elizabeth को उल्टा शीदा बरता है, Lady Catherine, Lady Catherine, जो है, Eddie Brot, she is the widow of Sir Lewis, यह Sir Lewis की विड़ो थी, Jane Bennett, Jane Bennett जो थी, she is the sister-in-law of Fitz William Darcy, Darcy की sister-in-law थी, इसका Mrs. Bennet, Mrs. Bennet थी, mother of five Bennet sisters, इसके बाद Caroline Bingley है, She is the younger sister of Charles Bingley, Charles Bingley की younger sister है, Lydia Bennet, Lydia Bennet जो है, यह एक third number की लड़की है, जो बहुत ही खुबसूरत है, और एक Charles Wickham के साथ में, George Wickham के साथ में यह भागकर love marriage करती है, और George Wickham इसे साथी करने से फिर मना करता है, बोलता है, मुझे पैसे दोगे, तब यह मैं साथी करूँगा, तो इस तरह की इसमें दिखाया गया, Lydia के बारे में, Mr. Bennet की बात करें, Mr. Bennet is married to Mrs. Bennet के पती है, Mary Bennet यहन की पत्नी है, चैलोट Lucas है, यह she is the wife of William Collins, William Collins की wife है यह, and George Nia Darcy है, she is the sister-in-law of Elizabeth Bennet, Elizabeth Bennet की sister-in-law है, Kitty Bennet, Catherine, Kitty इसको प्यार से लोग Kitty बोलते थे, Catherine नाम ते इसका, Bennet is fourth daughter of Mr. and Mrs. Bennet, जो Bennet family थी उसकी चौथी लड़की थी, इसके बात है Mrs. Gardner, Mr. Mrs. Gardner, जो थी यह एलिजाबेत की एक आंटी थी, इसके बात देखते हैं दोस्तों इसकी समरी में, अब इसमें क्या होता यह समरी में, इनकी साधिकी बात की किस तरह से एक दूसरे से प्रेम करती हैं, जो focus story, main story इसमें, डार्सी और एलिजाबेत के बारे मताया गया है, कि पहले जो डार्सी होता है, वो बहुत प्रावडी होता है, क्योंकि वो बहुत रिच होता है, एलिजाबेत एक normal family से बिलॉंग करती है, इस जाएसे तो जब यह party में गया वे होते हैं, तो डार्सी वो बोलता है, कि इसके साथ में dance कर लो, डार्सी उसको बोलता है, कि आरे यह तो normal family से बिलॉंग करती है, मैं इसके साथ कैसे dance कर सकता हूँ, तो यह एलिजाबेत ऐसा सुन लेती है, एलिजाबेत इस जाएसे डार्सी से चेड़ने लती है, उन्ही के काहनी को इस सीरियल में दिखाए गई है, देखते हैं दोस्तों, इस novel के जो सुरुवात होती है, मिस बैनेट और मिसिस बैनेट से होती है, मिस बैनेट अपने पती से कह रहे हैं कि जाओ, मिस्टर बिंगले, एक इनके बिंगले थे पड़ोसी, जो इनके पास में रहने के लिए आये थे, बोलती है कि जाओ उनसे मिलो, क्योंकि हमारी पाँच बैटियां हैं, वो अपनी बड़ी बैटी से इनका विवाह कर लें, तो बहुत अच्छा रहेगा, जो बिंगले होते हैं, वो उनसे मिलने के लिए जाते हैं, तो जो जो जेन मिनेट होती है, सबसे बड़ी बटी होती है, जेन मिनेट, और बिंगले, इनके फिर बाद में मुश्किलों से काफी मुश्किलों के बाद इनकी मैरेज हो जाती है, इंगेजमेंट होती है, मैरेज की होता है और जैन्की होती है जिनकी जो सिस्टर वो भी आई होती है तभी जो दिलोंग करते हैं नार्स के सब्सक्राइब करते हैं इसकेड़ इसके बाद जो एलीजाब题 होती है काफी बाओ खाने लिए उन्टी पीर डार्सी बोलता है चीक है सौरी हम तुम्हारे पत्र लिखते हैं मुझे माफ कर दो जैसा तुम सोचती हो ऐसा मैं नहीं क्योंकि इसके एलजाबेट के को जो विकम था उसने डार्शी के बारे में भर दिया था कि यह बहुत बुरा है ऐसा है वैसा है तो विकम और यह बता दे उटा सिथा जिसकी वजाए से डार्शी से अच्छे से बात नहीं करती है जब बात करते नियुक मेरे बारे में एलजाबेट को भरा था तो क्या करते हैं एलजाबेट को पत्र लिखते हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं जैसा आपको बताया गया है फिर एक बड़ जो अब बात करते जब इनकी sister विकम के साथ में भाग जाती है तो विकम किया करता है बोलता है कि यह मैं इस तभी तुम से बात करूँ इंग्लेंड में रहती है एक साधी लेकर नहीं के उसी करता है वो बुखे पैसे नेकी तभी तो hoerei Cать किसे करोंगा जो इनके पास पीसे किसा कर दक तो फैर्स को दोनों का इलिद साधी होता है हो थो बाद ऑसके बाधे होगे साधी हो जाता है तो इस उपन्यास के अंत में यही दिखाया गया है कि किस तरह से डार्सी और एलिजाबेत की साधी खुशी-खुशी हो जाती है और सभी लोग पर संद हो जाते हैं तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब होना थैंक्स अलोट